तो आज हम आपको पांच ऐसी कंपनियों के बारे में बात करने वाले हैं जो कि अपने Support Level पे खड़ा है और ये आपको आने वाले वन ईयर के अंदर अंदर आपको यहाँ से हंड्रेड परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। क्या हंड्रेड परसेंट रिटर्न मिलेगा ही मिलेगा, ऐसा कहा नहीं जा सकता, लेकिन हाँ, अगर आप इस लेवल पे बाई करते हैं तो आने वाले एक साल डेढ़ साल के अंदर अंदर आपको हंड्रेड परसेंट का रिटर्न देखने को मिल सकता है। ऐसी मेरी स्टडी, मेरा ड्यू डिलीजेंस ऐसा कहता है। तो सबसे पहला स्टॉक्स की हम बात करते हैं तो उसका नाम है इंडिगो पेंट्स लिमिटेड। कंपनी का जो प्राइस चल रहा है वन फोर जीरो टू यानी एक हज़ार बयालीस के रेट पे चल रहा है कंपनी का प्राइस। और ये कंपनी अब अगर हम इस कंपनी का रिजल्ट देखें, इसके पूरे अगर इसका पूरा video देखना है तो चैनल पे पड़ा होगा, आप उसको वहां पे जाके देख सकते हैं। अगर हम कंपनी का रिजल्ट देखें तो कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट देखिए, चाहे तो आप यहाँ पे ईयरली रिजल्ट देखिए, आप दोनों रिजल्ट देख सकते हैं। यहाँ पे ईयरली रिजल्ट देखिए, मार्च दो हज़ार ग्यारह में पैंतीस करोड़ का बिजनेस करने वाली कंपनी आज हाईएस्ट, अ, मैक्सिमम, अ, आप क्या सेल्स कर रही है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो एक करोड़ का नेट प्रॉफिट करने वाली कंपनी आज सौ करोड़, एक सौ अट्ठारह करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो सेल्स इस कंपनी का मैक्सिमम है, मैक्स पे चल रहा है, और नेट प्रॉफिट भी इस कंपनी का क्या है, मैक्सिमम है। तो सेल्स और नेट प्रॉफिट अगर किसी कंपनी का मैक्सिमम है, लेकिन स्टॉक प्राइस हम देखेंगे तो स्टॉक प्राइस मिनिमम है। यानी यहाँ पे आप देखेंगे जब से कंपनी लिस्ट हुई है इस वाले प्राइस से, वहां से लेके कंपनी लगातार नीचे जाए जा रही है, जाए जा रही है, जाए जा रही है, और ये कंपनी हजार रुपए के रेट पे चली आई है। इसका जो रेट चल रहा था वो कितना चल रहा था, यानी ये अट्ठाईस सौ, सत्ताईस सौ के रेट पे थी कंपनी, अट्ठाईस सौ से कंपनी हजार के रेट पे चली आई है। लेकिन कंपनी का प्राइस गिरा है। क्यों गिरा है? क्योंकि इसके फंडामेंटल में कोई इशू नहीं था, केवल और केवल स्टॉक्स की वैल्यूएशन हाई थी। वैल्यूएशन हाई होने की वजह से इंडिगो पेंट्स का जो प्राइस लगातार नीचे डाउन हुआ है, और अभी जो स्टॉक का पी फोर्टी टू की चल रही है, जबकि इंडस्ट्री फिफ्टी थ्री यानी अपने स्टॉक्स पी जो है इंडस्ट्री पी से ये कंपनी सस्ती वैल्यूएशन पे है। इंट्रिंसिक वैल्यू इसकी छह सौ है और कंपनी का जो वैल्यू है, करंट वैल्यू है एक हज़ार बयालीस के करीब चल रहा है। तो कंपनी एक तरीके से एक अच्छा खासा रिजल्ट पेश कर रही है और अच्छे खासे रिजल्ट के बाद भी कंपनी का प्राइस सबसे लोअर पे है। तो मेरे को लगता है कि आने वाले एक साल के अंदर अंदर, आने वाले वन ईयर के अंदर अंदर, वन एक साल डेढ़ साल के अंदर अंदर आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट का रिटर्न इंडिगो पेंट में देखने को मिल सकता है। अब हम दूसरी कंपनी की बात करें तो दूसरी कंपनी का नाम है फाइव पैसा। अब फाइव पैसे कंपनी की बात करें तो कंपनी का जो आईपीओ आया था, आप यहां पे देखिए ये वाला जो प्राइस था, तो कंपनी कितने सालों, अगर आप यहां पे देखेंगे तो ये वाला जो प्राइस आप देखिए, यहां पे अगर हम एक इंडिकेटर लगा दें, यहां पे एक एरो लगा दें, तो आप देखिए ये वाला जो टाइम चल रहा है वो मई मार्च अठारह यानी अप्रैल दो हज़ार अठारह का है। तो अप्रैल दो हज़ार अठारह से आज का जो डेट है वो चल रहा है मार्च दो हज़ार तेईस। कितने साल हुए? अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तेईस, यानी पिछले पांच साल से कंपनी का स्टॉक प्राइस उसी रेंज पे चल रहा है जो आज से पांच साल पहले था। तो क्या फाइव पैसा का शेयर प्राइस जो पिछले पांच साल पहले था वो भी आज चल रहा है, तो क्या इसके फंडामेंटल में कोई ग्रोथ नहीं हुआ है? तो अगर हम यहाँ पे फाइव पैसे का फंडामेंटल देखें, यहाँ पे मैं सर्च करूं फाइव पैसा कैपिटल लिमिटेड, तो अगर हम 2018 से लेकर 2023 के बीच में इसका फंडामेंटल देखें तो मेरे को समझ में आएगा कि इस कंपनी में क्या ग्रोथ है। आपको भी समझ में आएगा कि 2018 में कंपनी का जो सेल्स था वो केवल और केवल 20 करोड़ था और नेट प्रॉफिट था माइनस पच्चीस करोड़, यानी कंपनी के पास नेट प्रॉफिट था ही नहीं और सेल्स 20 करोड़ का था। वो 20 करोड़ का सेल बढ़ के 336 करोड़ का हो गया, यानी मैक्सिमम कंपनी सेल्स कर रही है। 336 करोड़ का सेल क्या पिछले आ, किसी ईयर में हुआ है? नहीं हुआ है, यानी कंपनी का सेल्स मैक्सिमम है। कंपनी का नेट प्रॉफिट 34 करोड़ का है, जो कि माइनस ट्वेंटी फाइव करोड़ का सेल्स था, वो बढ़ के 34 करोड़ का हो गया। तो सेल्स यहां से कितने गुने हुए हैं? अब यहां से करें तो लगभग 15 गुना सेल्स बढ़ गया है। और नेट प्रॉफिट आप कितना कर सकते हैं? निगेटिव है, निगेटिव को पॉजिटिव जीरो हुआ होगा, वन हुआ होगा, वन से 34 हुआ होगा। तो आप देख रहे हैं कि नेट प्रॉफिट बहुत ज्यादा ग्रो हुआ है, सेल्स 15 टाइम्स हो गया है, लेकिन शेयर प्राइस क्या हुआ है? शेयर प्राइस जो पहले आज से पांच साल पहले था वही पांच साल बाद भी चल रहा है फाइव पैसे का। तो फाइव पैसे का शेयर प्राइस उसी पांच साल के रेंज पे चल रहा है जो आज से पांच साल पहले था, जबकि अगर हम कंपनी का फंडामेंटल देखें तो फंडामेंटल में ह्यूज ग्रोथ मिला है। तो मेरे को लगता है कि आने वाले साल दो साल के अंदर अंदर कंपनी आपको 200 से 400 परसेंट का रिटर्न जनरेट करके दे सकती है। केवल 100 परसेंट रिटर्न की बात नहीं कर रहे हैं, आपको 200 से 400 परसेंट का इस कंपनी में रिटर्न देखने को मिल सकता है। क्यों? क्यों? क्योंकि फंडामेंटल कंपनी बहुत अच्छा कर रही है, लेकिन टेक्निकल के थ्रू हम देखेंगे इसके जो शेयर प्राइस है वो ग्रोथ नहीं दिखा पा रहे हैं। तो जल्द ही इस कंपनी में इसके शेयर प्राइस में भी अच्छा खासा ग्रोथ देखने को मिल सकता है। तीसरी कंपनी की बात करें तो तीसरी कंपनी का नाम है home first. Home first company को अगर आप देखेंगे तो ये भी कंपनी अपने जो इसका आईपीओ प्राइस आया था, थोड़ा सा इस, आ, लोड होने में टाइम लगता है, इसका जो आईपीओ प्राइस आया था आप देखेंगे कंपनी लगभग उसी आईपीओ प्राइस के आसपास चलती हुई देखने को मिल रही है और लगातार इसी रेंज पे वो सपोर्ट भी बना रही है। एक बार, दो बार, तीन बार और ये चौथी बार इसी रेंज पर वो सपोर्ट बना रही है। तो एक तरीके से होम फर्स्ट अपने एक सपोर्ट पे खड़ा है, होम फर्स्ट अपने एक सपोर्ट पे खड़ा है और वो जो सपोर्ट रेंज निकल के आ रहा है उसका प्राइस जो है वो 650 से 600, 640 से 650 60 के बीच में देखने को मिल रहा है। अगर हम होम फर्स्ट का फंडामेंटल देखें तो ये टाइम चल रहा था कब का, जब इसका आईपीओ प्राइस आया हुआ था तो वो 21 की बात है, यानी फरवरी 21, तो फरवरी 22, फरवरी 23, दो साल हो गए। और होम फर्स्ट का अगर हम यहाँ पे फंडामेंटल देखें, होम फर्स्ट का अगर हम यहाँ पे फंडामेंटल देखें, होम फर्स्ट फाइनेंस कंपनी का, तो जब ये इसका आईपीओ आया था यानी 21 से लेके अब तक में उसमें क्या-क्या चेंजिंग हुआ है अगर हम इसको समझें तो 2021 वाली केसेस में ये चार सौ नवासी करोड़ का बिजनेस करता था, 490 करोड़ का यानी 500 करोड़ का, और यहां से लगभग कंपनी 720 करोड़ का बिजनेस स्टार्ट कर दी है। कंपनी 100 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी, अभी कंपनी 224 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती है। एक ऐसी कंपनी जो 2012 में केवल 1 करोड़ का बिजनेस करके माइनस एक करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी, 1 करोड़ से 720 करोड़ हो गया, अगर 3 करोड़ के नेट प्रॉफिट से 224 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया, 100 से 224 हो गया, चार सौ नवासी से 720 हो गया। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 29 जो चलता था उसका ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 39% का दिखा रहा है। तो होम फर्स्ट कंपनी पिछले 2 सालों में ह्यूज ग्रोथ दिखाई है, लेकिन उसका शेयर प्राइस ह्यूज ग्रोथ नहीं दिखा रहा है। होम फर्स्ट का अगर हम शेयर प्राइस देखें तो शेयर प्राइस जो पहले चल रहा था आज से 2 साल पहले, वही शेयर प्राइस हमको देखने को मिला। नीचे गया था, ऊपर गया था, फिर से वो उसी सपोर्ट रेंज में आ गया। तो एक अच्छा खासा सपोर्ट रेंज में होम फर्स्ट चल रहा है। अगर आपको बाई करना तो इस टाइम पे बाई कर सकते हैं और ये आपको 100% का रिटर्न आने वाले एक साल के अंदर अंदर, एक या डेढ़ साल के अंदर अंदर देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट कंपनी की बात करें हम लोग यहाँ पे, तो कंपनी का नाम है आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी के बारे में सभी लोग जानते हैं और आईआरसीटीसी का अगर हम थोड़ा सा फंडामेंटल और टेक्निकल दोनों केसेस में देखें तो एक चीज आपको यहाँ पे समझ में आएगा कि जो आईआरसीटीसी है वो एक अपने सपोर्ट रेंज पे खड़ी है। जो सपोर्ट रेंज में आप यहाँ पे देखेंगे one time, two time, three time, four time और अभी भी ये पांचवी बार उसी सपोर्ट रेंज पे देखने को मिल रही है। अगर हम इस सपोर्ट रेंज की बात करें तो जो कित-, जो, जो किस रेट पे आ रहा है, लगभग 600 के रेट पे आ रहा है। तो 600 के रेट पे जो Indian rail tour corporation IRCTC है जो देखने को मिल रही है, तो मेरे को लगता है कि ये कंपनी आने वाले एक से डेढ़ साल के अंदर आपको 100% का रिटर्न जनरेट करके दे सकती है। उसके पीछे की वजह भी है कि अगर हम यहाँ पे ये रेंज टाइम देखें तो सितंबर 21 का टाइम है और यहाँ पे हम, अ, यहाँ पे आईआरसीटीसी सर्च करते हैं और देखते हैं कि सितंबर 21 से लेकर अब तक के डाटा में कोई चेंजिंग हुआ है क्या। तो सितंबर 21 से लेकर अब तक के डाटा को अगर हम देखें तो सितंबर 1 में कंपनी 700 करोड़ का सेल्स करती थी और सात, सॉरी यहाँ पे ईयरली डाटा देखेंगे तो सितंबर 21 में यानी 21 के करीब हम डाटा देखें तो लगभग कंपनी का जो सेल्स था, यहाँ पे जो कंपनी का सेल्स था अगर हम देखें तो लगभग 700 करोड़ का सेल्स था वो कोविड की वजह से, और कोविड हटा, हटा दे तो दो हज़ार दो सौ चौंसठ करोड़ का सेल्स था वो बढ़ के तीन हज़ार दो सौ सड़सठ करोड़ का सेल्स हो गया है। 500 करोड़ का नेट प्रॉफिट बढ़ के 941 करोड़ का नेट प्रॉफिट हो गया है। इकतालीस, इकतीस परसेंट, चौबीस परसेंट का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन था बढ़ के सैंतालीस परसेंट, अड़तीस परसेंट के नेट प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया है। साथ ही साथ ये जो ग्रोथ तो हमको दिखाई दे रहा है, अगर हम यहां पे सर्च करें कि कितने वंदे भारत ट्रेन चलने वाली है, Vande Bharat new train launch अगर हम करें तो हम लोग दे, देख लेंगे कि कितने न्यू वंदे भारत ट्रेन लॉन्च होने वाली है। तो एक डाटा निकल के आएगा, यहाँ पे डाटा मिल नहीं रहा है। लगभग 400 वंदे भारत ट्रेन नई लॉन्च होने वाली है आने वाले एक डेढ़ साल के अंदर अंदर। तो अगर 400 वंदे भारत ट्रेन लॉन्च होगी तो उसका फायदा किसको होगा? Indian railway catering tourism corporation limited को होगा। तो इसका जो मेन फायदा होगा तो इस कंपनी के शेयर प्राइस में भी ग्रोथ देखने को मिलेगा ही मिलेगा। तो ये कंपनी भी आप अपने रडार में रखिए जो आने वाले एक साल के अंदर अंदर आपको 100% का रिटर्न जनरेट करके दे सकती है। इसके बाद हम सबसे लास्ट कंपनी आते हैं जिसका नाम है एसबीआई कार्ड। अगर हम एसबीआई कार्ड कंपनी को देखें और इसको हम समझें तो एसबीआई कार्ड का पहले सबसे पहले हम आपको डाटा दिखाते हैं। यहाँ पे हम इसके सेल्स को दिखाते हैं। कंपनी का सेल्स जो 2020 में 9000 करोड़ का था, 2019 में 7000 करोड़ का था, 2018 में 5000 करोड़ का था, ये 2018 से 2022 में आई है तो 10000 करोड़ का हो गया। यहाँ 9000, 9000, 10000, 12000, यानी कंपनी का सेल्स लगातार ग्रो होता जा रहा है। 2013 में जो 1000 करोड़ का सेल्स था वो बढ़ के 12000 करोड़ का सेल्स हो चुका है। अगर हम केवल दो साल का डाटा देखें तो दो साल में कंपनी जो हजार करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी, 900 करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करती थी, वो कंपनी यहाँ पे ढाई हजार करोड़ के करीब नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो लगभग कंपनी अपने दो साल में डबल के करीब हो गई है। आप यहाँ पे सेल्स उसका डबल्स नहीं हुआ है, रेवेन्यू डबल्स नहीं हुआ, लेकिन नेट प्रॉफिट तो आपको यहाँ डबल देखने को मिल रही है। दस परसेंट पंद्रह परसेंट के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे काम करने वाली कंपनी अब ट्वेंटी परसेंट के ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन पे काम करना स्टार्ट कर दी है। देखिए यूपीआई वाली केसेस में अगर हम एसबीआई कार्ड के डाटा पे चले आते हैं, एसबीआई कार्ड के डाटा को देखते हो तो एसबीआई कार्ड का डाटा आप देखेंगे जो आईपीओ वाला प्राइस चल रहा था, आईपीओ वाला प्राइस पे ही वो देखने को मिल रहा है। आईपीओ वाला प्राइस ये कब की बात है, यानी 20 की बात है, अप्रैल मार्च 20 में। तो मार्च 20 से लेके अब तक का अगर हम टाइम देखें तो कितने साल का हो गया, थ्री इयर्स का हो गया। यानी तीन साल में इस कंपनी का ग्रोथ, अगर हम ग्रोथ देखें तो कंपनी का ग्रोथ तीन साल में हैवी हुआ है। अब जरा तीन साल का ग्रोथ देखिए तो यहां से अगर हम तीन साल हटा दें तो लगभग नौ करोड़ यानी सात हजार करोड़ का। 2019-20 में सात हजार नौ हजार करोड़ का सेल्स करके आठ सौ हजार करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट करने वाली कंपनी आज बारह हजार करोड़ का सेल्स कर रही है और यहां पे ढाई हजार करोड़ का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही है। तो कंपनी के सेल्स में, रेवेन्यू में ग्रोथ देखने को मिल रहा है, लेकिन शेयर प्राइस आज के आईपीओ वाले प्राइस को देखने को मिल रहा है। जो आईपीओ वाला प्राइस था वही प्राइस हमें बार-बार देखने को मिल रहा है और साथ ही साथ एक सपोर्टिव रेंज पे भी खड़ा है। अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो समझेंगे कि ये कंपनी एक सपोर्ट पे अपने, अपने सपोर्ट पे खड़ी है और इस सपोर्ट को वो ब्रेक करेगी तो अच्छा खासा रिटर्न हमको जनरेट करके देगी। आप ये प्राइस देखिए, एक बार यहाँ नीचे गई थी, फिर से इसी वाले सपोर्ट रेंज पे आई है, यहाँ पे दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार, पांचवी बार, तो कंपनी लगातार इसको सपोर्ट बनाई और एक छठवीं बार जब इस पे आई थी तो इसके नीचे कंपनी जा नहीं रही है। आप देखिए इसके ऊपर ही गई थी, फिर नीचे आई, लेकिन यहाँ से फिर से खरीदारी हो गई, फिर नीचे आई, फिर खरीदारी हो गई और फिर उसी सपोर्ट रेंज पे खड़ी है। तो मेरे को लगता है कि एसबीआई कार्ड भी आपको आने वाले एक साल डेढ़ साल के अंदर 100% का रिटर्न जनरेट करके दे सकता है। और इसकी इतनी पोटेंशियल है 100% रिटर्न देने की इन सभी कंपनियों में, इस पांचों कंपनियों में। इसको आप फिर से बैक टेस्ट कर सकते हैं, इसके फंडामेंटल को आप देख सकते हैं। और इसके कुछ जैसे फाइव पैसा हो गया, एस बी आई कार्ड्स हो गया, I R C T C हो गया, इसके पर्टिकुलर video भी चैनल पे पड़े हुए हैं, आप उस पूरी video को देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि ऐसी कंपनी हमें आगे चल के कितना ग्रोथ जनरेट करके दे सकती है। ऐसी ही वैल्यूएबल्स video देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स को शेयर करना ना भूलें। बहुत बहुत धन्यवाद आपका। Thank you, thank you so much.